नमस्कार दोस्तों, wealth sky के एक और नए इंटरेस्टिंग वीडियो में आप सभी लोगों का स्वागत है। मेरा नाम है सुधीर और इस पर्टिकुलर वीडियो में हम बात करने वाले हैं निफ्टी एंड बैंक निफ्टी के बारे में। दोनों के चार्ट को अंडरस्टैंड करेंगे और ये जो बजट वॉलेटिलिटी मार्केट में चल रही है, कल का ट्रेडिंग सेशन हमारे लिए कितना इंपॉर्टेंट रहता है, इसको भी हम समझने की कोशिश करेंगे। बट सबसे पहले बात कर लेते हैं मार्केट एट 11 के वीडियो की। मार्केट एट 11 का वीडियो मैंने आपको बहुत जल्दी दे दिया था, जब ऑलमोस्ट ये जो कैंडल बन रही थी तभी मैंने आपको दे दिया था। उसके पीछे का रीज़न ये था कि जब मार्केट में मॉर्निंग में जब एक पैनिक सेलिंग आई थी, वहाँ पे मैंने कुछ बाइंग ऑर्डर डाले थे और वो बाइंग ऑर्डर इमीडिएटली काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बना के दिए, क्योंकि आप देख रहे हो ये एक कैंडल जिसने ऑलमोस्ट डे हाई का टारगेट हिट कर दिया था मेरा, वो कैंडल आपकी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट आपको देखा जाए 17,470 से लेके आपका जो हाई बना था ऑलमोस्ट 17,580 का ऑलमोस्ट 100 पॉइंट की ये कैंडल थी। इसने काफ़ी अच्छा प्रॉफिट बना के दे दिया था। फॉलोअप में यहाँ पे अगर देखा जाए तो फॉलोअप में क्या हुआ कि यहाँ पे मार्केट ने थोड़ी सी और बाइंग दिखाई, जिससे कि मेरे सारे ऑर्डर जो बाइंग साइड के थे वो बिल्कुल क्लियरली स्क्वायर ऑफ हो गए और मेरे को ज़्यादा कोई प्रॉब्लम यहाँ पे फेस करने को नहीं मिली। और उसके बाद मैंने बोल दिया था कि मार्केट वॉलेटाइल रहेगा, सोच समझ के काम करिएगा क्योंकि ये वॉलेटिलिटी आप शायद ना झेल पाओ। तो आप देख रहे हो यहाँ पे पूरा दिन, जैसा कि आप देख सकते हो यहाँ पे जो इंट्राडे की वॉलेटिलिटी रही वो आपकी काफ़ी ज़्यादा रही, क्योंकि आप पहले गिरे, फिर आप रिकवर हो गए, फिर आप गिरे, फिर आपने एक पुल बैक दिखाया, फिर आप डे लो को हिट करके दोबारा डे लो को ब्रेक करके फिर आपने एक रिकवरी दिखाई है। तो काफ़ी ज़्यादा मार्केट ये एक वॉलेटाइल था और सेम कंडीशन कल भी रह सकती है। थोड़ा सा आपको अलर्ट रह के काम करना चाहिए, ठीक है। ऐसा कोई आप ब्लाइंडली किसी चीज़ को फॉलो नहीं कर सकते कि आपको लग रहा है कि ब्लाइंडली मार्केट नीचे गिर सकता है तो आप पुट ले लो, या ब्लाइंडली ऊपर जा सकता है तो आप कॉल ले लो। आपको थोड़े से मोमेंटम को पकड़ना पड़ेगा और मोमेंटम के हिसाब से ट्रेडिंग करनी पड़ेगी, और जिसमें भी आपको मोमेंटम मिलता है, प्रॉफिट मिलता है, लेके घर चले जाइए। ज़्यादा मार्केट में पार्टिसिपेट करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि विक्स हाई है, वॉलेटिलिटी हाई है, तो प्रीमियम बहुत तेज़ी से बढ़ेंगे घटेंगे, तो आप थोड़ा सा बड़े लॉस के शिकार हो सकते हो। बट ये आज का ट्रेडिंग सेशन तक, कल का ट्रेडिंग सेशन हमारे लिए कैसा रह सकता है उसको हम समझते हैं। तो सबसे पहली चीज़ आती है option chain data. Option chain data में जाहिर सी बात है अब आईवीज़ बढ़ना स्टार्ट हो गई हैं धीरे धीरे, तो ऐसा कोई यहाँ पे बहुत ज़्यादा कुछ फ़र्क नहीं पड़ा है। बट करेंटली अगर हम देखेंगे तो सत्रह सात सौ की कॉल पे अट्ठाईस लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है और पुट पे कितना है आपका सोलह लाख का ओपन इंटरेस्ट यहाँ पे खड़ा हुआ है। अगर यहाँ पे ऊपर की साइड अगर हम चलते हैं तो जाहिर सी बात है अठारह हज़ार एक इंपॉर्टेंट लेवल होगा। अठारह हज़ार पे करीब नाइन्टी फोर लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है और अराउंड पुट पे भी करीब ट्वेंटी नाइन लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है। पुट साइड पे सत्रह पाँच सौ की पुट इंपॉर्टेंट रहेगी क्योंकि तैंतीस लाख का ओपन इंटरेस्ट है और यहाँ पे कॉल राइटर्स काफ़ी कम है। इसके नीचे तो कॉल राइटर ऑलमोस्ट ना के बराबर ही है। अगर देखा जाए सत्रह चार सौ की कॉल, दो फरवरी की जो एक्सपायरी है वहाँ पे सिर्फ ढाई लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है, इसीलिए आपको नीचे सत्रह चार सौ से एक स्ट्रांगली बाउंस बैक देखने को मिला मॉर्निंग में भी और आफ्टरनून में भी, ठीक है। चार्ट पे चलते हैं तो चार्ट को अंडरस्टैंड करते हैं। तो चार्ट में सिंपल सा लॉजिक हम फॉलो अप करेंगे। देखिए डे चार्ट पे मैंने आपको एक टारगेट दे रखा है। ऑलमोस्ट निफ्टी ने वो टारगेट हिट करने के लिए आज का जो लो बना था वो अराउंड सत्रह हज़ार चार सौ सत्रह का बना था। और वहीं अगर आप देखोगे ये टारगेट हमारा 289 का है, तो ज़्यादा दूर नहीं है, 110 120 पॉइंट का टारगेट है। बट ये फॉलोअप में सेलिंग में आएगा नहीं आएगा, that is the important point, ठीक है। बट हमें ये क्लियरली समझ में आ रहा है कि मार्केट का क्या है कि आज जो इसने रेंज बनाई है वो एक रेंज सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी, यानी ये हाई बहुत इंपॉर्टेंट है और ये लो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर ये नीचे की तरफ दोबारा से आता है, मतलब इस तरीके से ये दोबारा से नीचे आता है, तो चांसेस वेरी है कि ये 17,400 को ब्रेक करके एक बार उस टारगेट को हिट कर सकता है जो कि 200 डे सिंपल मूविंग एवरेज है। अगर ये 17,715 या 17,725 के ऊपर सस्टेन करता है, देन हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं थोड़ी बहुत और यहाँ पे शॉर्ट कवरिंग आ सकती है अराउंड 17,900 तक के टारगेट के लिए। 18,000 के ऊपर के सस्टेन का होता है तो बहुत बेहतरीन रहेगा यहाँ पे निफ्टी, क्योंकि फिर ये पूरा करेक्शन होता हुआ दिखाई दे सकता है। तो कहीं ना कहीं आपको नीचे वॉलेटिलिटी आपको देखने को ज़रूर मिलेगी, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए, ठीक है। बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं तो बैंक निफ्टी के लिए देखो इसने जो हमारा जो बेसिकली टारगेट था वो ये था अड़तीस हज़ार सात सौ छप्पन का, और आज का लो बना है वो आपका बना है थर्टी नाइन फोर ट्वेंटी वन का। तो हो सकता है ये जो आज एक हॉल्ट कैंडल बन गई है तो कल एक फॉलोअप में सेलिंग यहाँ पे आ सकती है। इस चीज़ को आप क्लियरली समझ के रखिएगा। ऐसा नहीं है कि मार्केट यहाँ से अब सीधा ऊपर चला जाएगा, थोड़ा सा मार्केट और वॉलेटाइल हो सकता है क्योंकि इवेंट है, इवेंट से पहले वॉलेटिलिटी रहती है। तो बैंक निफ्टी के लिए अगर हम बात करें तो क्लियर कट ये एक इंपॉर्टेंट लेवल होगा जो रेजिस्टेंस का काम कर सकता है चालीस हज़ार सात सौ या चालीस हज़ार आठ सौ से लेके आपका इकतालीस हज़ार, और नीचे आपके पास जो सपोर्ट मिल सकता है थर्टी नाइन से लेके अड़तीस सात सौ बीस तक का, यानी ये जोन आपके पास एक सपोर्ट है। अगर इस जोन में आपको निफ-, बैंक निफ्टी मिल रहा है तो डेफिनेटली आप एक बार बाय करके काम कर सकते हो, और ऊपर आपको इस जोन के आसपास सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है, तो यहाँ पे आप एक बार सेल करके काम कर सकते हो। दोनों ही कंडीशन में आपको स्टॉप लॉस ज़रूर लगाना है। स्टॉप लॉस आपका स्ट्रिक्ट रहेगा। अगर आप विदाउट स्टॉप लॉस काम करते हो तो आपको को बड़ा लॉस होने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि जो वॉलेटिलिटी है वो काफ़ी ज़्यादा हाई है। आप देख सकते हो यहाँ पे इसने लो बनाया, लो बनाने के बाद आपको रिकवरी देख रहे हो, और नीचे से ऑलमोस्ट, ऑलमोस्ट अगर आप देखोगे तो लो कितना बना था आपका थर्टी नाइन फोर ट्वेंटी नाइन का बना है। अगर राउंड फिगर में हम 500 भी लेके चलते हैं तो ऑलमोस्ट क्लोजिंग आई है आपकी चालीस हज़ार पाँच सौ, हज़ार पॉइंट की रिकवरी डे लो से आपको देखने को मिली है। और यहाँ पे अगर आप 5 मिनट की भी कैंडल फॉलो कर लेते तो ये आपको कंटिन्यूसली एक मोमेंटम दिखा रहा है। ऑलमोस्ट मॉर्निंग में जहाँ तक बैंक निफ्टी कामकाज कर रहा था उसी लेवल के आसपास आके क्लोज दे गया है। इसका मतलब क्या है, कहीं ना कहीं नीचे एक बाइंग का प्रेशर बना हुआ है, बट ऊपर सेलिंग प्रेशर भी है, तो वॉलेटिलिटी काफ़ी ज़्यादा हाई है, ठीक है।
ग्लोबल मार्केट की सिचुएशन करेंटली देख लेते हैं। इंडेक्सेस फ्यूचर्स में जाते हैं तो डाउ फ्यूचर करीब ढाई सौ पॉइंट नेगेटिव है, नैस्डैक फ्यूचर करीब एक सौ पैंसठ पॉइंट नेगेटिव है, यूरोपियन मार्केट करीब करीब एक एक परसेंट नेगेटिव है। यहाँ पे ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए कि ग्लोबल मार्केट में ये जो थोड़ी बहुत नेगेटिविटी है ये सिर्फ स्लाइटली प्रॉफिट बुकिंग है, तो इसके लिए आप ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आप सिर्फ अपना फोकस करिए कि अगर आप बजट के लिए कुछ भी प्लान कर रहे हो तो आप उस पर स्ट्रिक्ट रहिए एटलीस्ट बजट तक का, अदरवाइज़ आप चीज़ों को थोड़ा सा अवॉइड भी कर सकते हो, क्योंकि हाई वॉलेटिलिटी में आपको कब प्रॉफिट मिलेगा कब लॉस होगा उसके चांसेस थोड़े से बहुत हाई होते हैं। क्योंकि लॉस में क्या होगा, क्योंकि आईवी देखो ऑप्शन बाइंग में सबसे बड़ी दिक्कत क्या होती है, आपके अगेंस्ट टाइम वैल्यू है, आपके अगेंस्ट आईवीज हैं, इवेंट है, इवेंट जैसे ही खत्म होगा आईवीज क्रैश होंगी, आईवीज क्रैश होंगी, उसकी वजह से आपको लॉस भी हो सकता है। ये चीज़ आप क्लियरली दिमाग में ज़रूर रखिएगा। ऐसा नहीं है कि ब्लाइंडली किसी ने भी बोल दिया, चाहे मैंने बोल दिया कि मैं लॉन्ग करके काम करूँगा तो आपने ब्लाइंडली लॉन्ग कर दिया, दैट इज़ योर, ये कह सकते हैं कि ये आपकी बहुत गलत फहमी रहेगी अगर आप ब्लाइंडली किसी चीज़ को फॉलो करने की कोशिश करोगे। इस चीज़ को आप ध्यान में ज़रूर रखिएगा, ठीक है। तो ब्लाइंडली किसी को फॉलो नहीं करना है। कोई बोल सकता है आपको शॉर्ट स्ट्रेडल बाय कर लो, बड़ा मूवमेंट आ जाएगा, आपको प्रॉफिट हो सकता है, शॉर्ट स्ट्रेडल सेल कर दो, रेंज बाउंड होगा, बड़ा प्रॉफिट हो सकता है। कुछ भी प्लान करने से पहले अपना रिस्क ज़रूर समझ लीजिएगा, बिना रिस्क के आपको समझे कोई ट्रेड नहीं डालनी है, ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। और अगर मैं कोई पोजीशन बनाने का आपको आइडिया दूंगा, शेयर करूंगा, तो मैं कल के ट्रेडिंग सेशन, मतलब कल शाम का जो वीडियो होगा उसमें आपको मैं डेफिनेटली ऐसा कुछ प्लान करके दूंगा, क्योंकि कल की क्लोजिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी मार्केट के लिए। अगर ये नीचे गिर के क्लोज होता है तो चांसेस वेरी हाई कि ये बजट वाले दिन थोड़ा सा एक स्ट्रॉन्ग बाउंस बैक दिखा सकता है। और अगर कल ये इसी रेंज के अंदर क्लोज हो गया तो फिर हम इसका रेंज का ब्रेकआउट या ब्रेकडाउन पे ही प्ले करेंगे, अदरवाइज़ नहीं करेंगे, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया यहाँ पे। और ऑप्शन चेन का मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया, वॉलेटाइल जो वॉलेटाइल मार्केट काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल है, जिसकी वजह से आपको ऑप्शन चेन उतनी ज़्यादा हेल्प नहीं कर सकती, क्योंकि ऑप्शन चेन आपको नॉर्मल मार्केट कंडीशंस को प्रिडिक्ट करने में ज़्यादा हेल्प करती है, ना कि वॉलेटाइल के, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट आपको यहाँ पे क्लियर हो गए होंगे। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।